और अब वक्त है एक ऐसे समिनार का हिस्सा बनने का जहां नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्स के बारे में देश की भावी इंजिनियर्स को किया जा रहा है अपडेट विकास की तरफ कदम बढ़ाते भारत के गाउं आज भी महरूम है बिचली और साफ पानी जैसी आधार भूत सोविथाओं से जिसका एक बड़ा कारण है एनर्जी के रिसोर्स का अभाव यही बज़े है कि अब देशी से एनर्जी के कन्वेंशनल रिसोर्स की डिमांड और सप्लाई में आ रहे क्याक के मदे नज़र भारत सरकार ही नहीं बलकि शिक्षा विभाग ने भी पहल की है Solar Energy और Wind Energy जैसे Non-Conventional Resources की उप्योगिता पर जोड देने की ये नजारा है हाल ही में आयोजित किये गए एक सेमिनार का जहां फील्ड से जुड़े जानकारों ना सिर्फ इन Energy Resources के बारे में बताया बलकि इस शेत्र में दिनों दिन बढ़ रही मैन पावर की दिमांड से भी छात्रों को रूब रूब कराया Solar Energy, Wind Energy इन सब को यूज़ करके हम electricity प्रियूज कर सकते हैं करे डिगेटरी आई थी और उन्होंने हमें ये लेसन दिया तकनीकी शिक्षा पा रहे ये छात्र ही तै करेंगे देश के नए तकनीकी विकास की दिशा को ऐसा मानना है एनरजी से चुड़े इन जानकारों का ही नहीं बलकि तकनीकी शिक्षा दे रहे शिक्षान संस्थानों का जो कोर्सिस के साथ छात्रों को नेशनल लेविल के इन सेमिनार्स की जरिये देते हैं इंडास्ट्री एक्सपर्ट से रूब रूहोने और राष्ट्रे समस्याओं से जुड़े पहलों को समझने का मौका आज का सेमिनार नौन कन्वेशनल इनरजी के उपर हमने करा जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स हैं मिनिस्ट्री आफ नौन कन्वेशनल इनरजी के आई टी के एंड दूसरी औरणाईशन जो इससे लिंक्ड हैं उन औरणाईशन के हमने एक्सपर्ट्स को बुलाया था तो उन्होंने अपने शेर एस्पिरेंस उस पर शेर करके पताए कि कंट्री के अंदर कन्वेशनल इनरजी का लिंक्टिट साजन है कुछ दिन के बाद ये जो है कम होता जाएगा इसके लिए जूरी ये है गौर्वर्मेंट इंडिया की तरफ से जानकारों की माने तो आने वाले समय में नौन कन्वेंशनल इनरजी सेक्टर से जुड़े सभी शेत्रों में ट्रेंड इंजिनियर्स की मांग में खासा इजाफा होने की संभावना है जो लड़कियों के लिए भी इन शेत्रों में एक अच्छा करियर बनाने के साथ देश की तरक्की का हिस्सा बनने का अफसर साबित हो सकता है क्योंकि आज इन शेत्रों में हो रहे इनोवेशन्स ही बदल सकते हैं देश के रूडल इलाखों की तस्वी हम लोगों को इस बात को समझाएं भारत एक पावर स्टिकन कंट्री है जहां पे 20% पावर शॉर्टेज है सोरे उर्जा उसको बड़ी बखुबी और बड़ी अच्छी तरह इसको पूरा कर सकती है उसके साथ साथ बहुत सी जॉब क्रेट हो सकती है और रूरल एरिये के लिए तो ये बहुत देन है क्रामीर शेत्र में क्या है कि हमारी जो महलाएं है उनके पास इलेक्टरसिटी नहीं है बिलकुल तो उनको बहुत दिक्कत होती है अगर वहाँ पर एक ऐसा प्रोजेक्ट लगा दिया जाए जहां कि सोलर इनर्जी से वो इलेक्टरसिटी उनको मिल जाए तो उनको क्या एक डिस्टिल्ड वाटर मिलेगा जिससे कि उनका हेल्थ अच्छा होगा कॉर्सेस के दौरान मिलने वाला ये प्राक्टिकल एक्स्पोजर एहम भूमिका निभाता है रीसेंट ट्रेंड्स के अकॉर्डिंग खुद को तयार करने में ऐसा माना है तक्नीकी शिक्षा पा रहे छात्रों का बहराहाल देश के भावी विकास को लेकर शिक्षा जगत और सरकार द्वारा की गई ये पहल संकेत है उस बरलाव का जिसमें देश के युवा अपने इनी प्रयासों से देंगे भारत को एक विक्सत राष्ट का दरजा संसा करो स्वेड़ सक तक्या ये लुवा झां भारत का ईनी देशने का देशना हू जबसाई ऐसे बढा़को प्रयोग जगते हा झाल आया है जड़ता आत्रों के विक्सत राँ शिक्षा ज़िए जढे बादा मेंने देशना के लिए विक्सत गास के विक्षा आफ़ता के